हेलो हेलो व्यूअर्स, आप तो समझ ही गए हो मैं आज किस टॉपिक का वीडियो बना रही हूँ। तो आपको मैं बोल रही हूँ, आज मैं payment failed जो हो रहा है ना, जिस किसी का भी payment failed हो रहा है उसका प्रॉब्लम कैसे सॉल्व होगा, वो वीडियो आज आप फुल्ली देखना, क्योंकि इस वीडियो में कैसे आप सॉल्व कर पाओगे फुल डिटेल्स में मैं बोलूँगी, ठीक है। तो चलिए शुरू करते हैं। मैंने ring app ओपन किया। Ring app ओपन करने के बाद आपको फुल एक्सेस देना पड़ता है, मोबाइल नंबर, कॉन्टैक्ट लिस्ट, तो ऐसा एक्सेस देना ही पड़ता है, नहीं तो ओपन नहीं होगा। तो यहाँ पर देखिए ओवर ड्यू चल रहा है, तो ओवर ड्यू के बारे में मैं इस वीडियो में नहीं बोलूँगी, मैं यहाँ पर सॉल्यूशन बोलूँगी। तो आप जब repayment क्लियर कर देते हो, उसके बाद आप जब payment करने जाते हो, अपने बैंक अकाउंट में क्रेडिट करने जाते हो लोन अमाउंट, तो उसके बाद आपका प्रॉब्लम क्या होता है, payment failed. तो इस payment failed को आप कैसे सॉल्व करोगे, कैसे आपके अकाउंट में जो लिमिट है वो क्रेडिट होगा, तो इसका एक ही सॉल्यूशन है। पहले तो आपको कस्टमर केयर में मेल करना पड़ेगा, ठीक है। मेल करने के बाद आप कॉल कीजिए कस्टमर केयर में। कस्टमर केयर में कॉल जब हो जाएगा और आप जब समझ जाओगे आपका आपका क्या प्रॉब्लम हो रहा है ring app में, तब जब सॉल्यूशन नहीं होगा तो आप telegram ज्वाइन कीजिए। मेरे telegram है, उसमें ज्वाइन कीजिए, वहाँ पर फुल्ली सॉल्यूशन मैं बोल दूँगी आपको कैसे सॉल्व होगा। तो थैंक यू. जिस किसी का भी प्रॉब्लम हो तो telegram में ज्वाइन कीजिए, ठीक है। Thank you.